जय हिंद, स्वागत है टारगेट विद वारिस में। आज की क्लास में पढ़ेंगे सर्वनाम। सर्वनाम किसे कहते हैं, sarvanam ki paribhasha, इसके उदाहरण और इसके सभी भेद को समझने वाले हैं। इससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आइए समझते हैं sarvanam ki paribhasha क्या होती है। देखते हैं सबसे पहले sarvanam ki paribhasha. जो sarvanam ki paribhasha होती है, संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। वाक्य के अंदर जो शब्द संज्ञा के स्थान पे प्रयोग किए जाते हैं, ऐसे शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। वाक्य में संज्ञा या सर्वनाम, इन दोनों में से कोई एक ही प्रयोग होगा। यदि संज्ञा नहीं आता है तो संज्ञा के स्थान पर जिन शब्दों का प्रयोग करते हैं उन शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। सर्वनाम एक विकारी शब्द है। सर्वनाम के अर्थ को समझते हैं। सर्वनाम शब्द सर्व और नाम दो शब्दों से मिलकर बना है, जहां पे सर्व शब्द का अर्थ सभी या सब होता है, वहीं पे नाम का अर्थ हिंदी व्याकरण में संज्ञा से लिया जाता है। तो संज्ञा के स्थान पे प्रयोग किए जाने वाले सभी शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। सर्वनाम शब्द का शाब्दिक अर्थ सभी का नाम है। वचन व कारक में इनका परिवर्तन हो जाता है, लेकिन लिंग के आधार पर इसका परिवर्तन नहीं होता है। सर्वनाम शब्द का जो परिवर्तन है ये वचन और कारक के आधार पर इनका परिवर्तन हो सकता है, हो जाता है, लेकिन लिंग के आधार पर इसका परिवर्तन, सर्वनाम शब्दों का परिवर्तन नहीं होता है। जैसे मैं, तुम, हम, वह, आप, उसका, उसकी, ये जो सभी शब्द हैं ये संज्ञा के जगह पर प्रयोग किए जाते हैं और इन सभी शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। इन सभी शब्दों का परिवर्तन वचन और कारक के आधार पर होता है, परंतु लिंग के आधार पर इसका परिवर्तन नहीं होता है। सर्वनाम के सर्वनाम के कुल छह प्रकार होते हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम और निजवाचक सर्वनाम। तो ये छह सर्वनाम के भेद होते हैं, सर्वनाम के प्रकार होते हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम और निजवाचक सर्वनाम। अब एक एक करके इसके परिभाषा को और इसके उदाहरण को समझते हैं। पहला देखते हैं पुरुषवाचक सर्वनाम। पुरुषवाचक सर्वनाम की परिभाषा है, जो सर्वनाम जो उत्तम पुरुष बोलने वाले, उत्तम पुरुष किसे कहते हैं? जो बोलने वाला होता है उसे उत्तम पुरुष कहते हैं। मध्यम पुरुष सुनने वाला, जो सामने सुनता है वो मध्यम पुरुष कहलाता है। अन्य पुरुष जिसके बारे में बात किया जाता है वो अन्य पुरुष होता है। तो हिंदी में पुरुषवाचक सर्वनाम के तीन प्रकार होते हैं, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष, अन्य पुरुष। उत्तम पुरुष जो बोलने वाला होता है, मध्यम पुरुष जो सुनने वाला है, अन्य पुरुष जिसके बारे में बात किया जाता है वो अन्य पुरुष कहलाता है। तो ये तीन प्रकार होते हैं पुरुषवाचक सर्वनाम के। तो जब ऐसे शब्दों का प्रयोग वाक्य में होता है तो इन शब्दों को पुरुषवाचक सर्वनाम कहा जाता है। जैसे यहाँ पे जैसे यहाँ पे देखते हैं, उसने, वह, मैं, तुम, उस, ये जो सभी शब्द हैं ये पुरुषवाचक सर्वनाम के शब्द कहलाते हैं। उदाहरण से इसको समझेंगे। मुझे पता था कि कल तुम घर जाओगे। अब यहाँ पे पुरुषवाचक सर्वनाम कौन सा है? तो यहाँ पे जो तुम शब्द है ये और मुझे, ये जो ये दो शब्द हैं ये पुरुषवाचक सर्वनाम का प्रयोग यहाँ पे किया गया है। इसी तरह यह मेरा घर है। अब यहाँ पे पुरुषवाचक सर्वनाम क्या है? जो यहाँ पे मेरा शब्द आया है ये पुरुषवाचक सर्वनाम है। उसी तरीके से वह मेरा घर नहीं है, तो जो यहाँ पे मेरा शब्द आया ये यहाँ पे पुरुषवाचक सर्वनाम का उदाहरण है। देखते हैं कि मूल सर्वनाम कितने होते हैं। जो मूल सर्वनाम होते हैं हिंदी के मूल सर्वनाम ग्यारह होते हैं। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि हिंदी में मूल सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं। तो याद रखेंगे हिंदी में मूल सर्वनाम ग्यारह होते हैं। मैं, तुम, मैं, वह, क्या, तू, तुम, जो, कोई, आप, सो, कुछ, यह, कौन, जो ये ग्यारह हैं ये हिंदी में मूल सर्वनाम कहलाते हैं। दूसरा देखेंगे, दूसरा यहाँ पे देखेंगे निश्चयवाचक सर्वनाम। निश्चयवाचक सर्वनाम जिन शब्दों के माध्यम से वक्ता के निकट या दूर के किसी निश्चित व्यक्ति व वस्तु का बोध होता है वह निश्चयवाचक सर्वनाम कहलाता है। निश्चयवाचक सर्वनाम ये होता है कि जो वक्ता है, जो बोल रहा है, उसके नज़दीक या उससे दूर कोई ऐसी व्यक्ति या वस्तु है जिसके बारे में बात की जा रही है और वो निश्चित है, तो ऐसे सर्वनाम को निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे यह, वह, इस, वे, उस, ए, जो ये सभी शब्द होते हैं ये निश्चयवाचक सर्वनाम के उदाहरण होते हैं। जब इन शब्दों का प्रयोग वाक्य के अंदर किया जाता है तो ये निश्चयवाचक सर्वनाम का उदाहरण होता है। यह, वह, इस, वे, उस, ए, ये सभी निश्चयवाचक सर्वनाम के उदाहरण हैं। परिभाषा क्या है? जिन शब्दों के माध्यम से वक्ता के निकट अथवा दूर के किसी निश्चित व्यक्ति व वस्तु का बोध होता है वह निश्चयवाचक सर्वनाम कहलाता है। जैसे इसको उदाहरण से समझते हैं कि यहाँ पे लिखा गया है, जब किसी निकटवर्ती व्यक्ति अथवा वस्तु की और निश्चित संकेत करना होता है तो हम निश्चयवाचक सर्वनाम का प्रयोग करते हैं। जब हमारे पास या दूर कोई ऐसी व्यक्ति या वस्तु है जिसको हमें निश्चित संकेत करना होता है तो हम वहाँ पे निश्चयवाचक सर्वनाम का प्रयोग करते हैं। उदाहरण से इसको समझते हैं। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है कि वह मेरा कुत्ता नहीं है। अब थोड़ा दूर कहीं पे कोई डॉग है और हमें कहना है कि वह मेरा कुत्ता नहीं है, तो इस वाक्य में जो है हम निश्चित व्यक्ति व वस्तु की बात हो रही है। जो कुत्ता है, जो प्राणी है, जो जानवर है, वो क्या है यहाँ पे, वो एक निश्चित है, कहीं खड़ा है और हम उसकी तरफ एक संकेत कर रहे हैं और बता रहे हैं कि वह मेरा कुत्ता नहीं है। तो यहाँ पे जो वह शब्द का प्रयोग किया गया है, यह कुत्ता को, इस प्राणी को यह क्या कर रहा है, जो है निश्चित कर रहा है। तो यहाँ पे जो वह शब्द है यह निश्चयवाचक सर्वनाम का उदाहरण कहलाएगा। जैसे एक दूसरा उदाहरण से समझते हैं कि लिखा है यह मेरी पुस्तक है। अब यह मेरी पुस्तक है, इस वाक्य में किसी वस्तु की बात हो रही है, अतः यहाँ निश्चयवाचक सर्वनाम का प्रयोग हुआ है। अब कोई किताब है जो मेरे पास है, मैं उस किताब के बारे में बता रहा हूँ कि यह पुस्तक मेरी है। अब जो पुस्तक है इसको मैं निश्चित कर रहा हूँ कि यह किसकी है, मेरी है। तो जो यह शब्द है यह इसको निश्चित कर रहा है पुस्तक को कि यह पुस्तक किसकी है, इसलिए जो यह शब्द है यह निश्चयवाचक सर्वनाम का उदाहरण कहलाएगा। अब तीसरे भेद की बात करेंगे, अनिश्चयवाचक सर्वनाम। अनिश्चयवाचक सर्वनाम जिन सर्वनाम शब्दों से किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु का बोध नहीं होता है उन्हें अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे यहाँ पे जो शब्द आते हैं वाक्य में वो पहचान कैसे होगी, कोई, कुछ जैसे जो शब्द जब वाक्य में प्रयोग किए जाएंगे तो ये अनिश्चयवाचक सर्वनाम शब्द कहलाते हैं। उदाहरण के तौर पे हम देखते हैं, वहाँ कोई तो था। अब कोई था, कौन था ये निश्चय नहीं हो रहा है, ये निश्चित नहीं हो रहा है, तो जो कोई शब्द है ये यहाँ पे अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहलाएगा।
इसी प्रकार से एक दूसरा उदाहरण देखते हैं, कुछ गड़बड़ है। अब गड़बड़ तो है, लेकिन क्या गड़बड़ है इसके बारे में निश्चित नहीं हो रहा है, यह अनिश्चितता की स्थिति को यहाँ पे बना रहा है। तो यहाँ पे जो कुछ शब्द है ये अनिश्चयवाचक सर्वनाम का शब्द होगा। चौथा देखते हैं जो भेद है सर्वनाम का, वो संबंधवाचक सर्वनाम होता है। संबंधवाचक सर्वनाम की परिभाषा क्या कहती है कि संज्ञा के स्थान पर आने वाले जिन दो सर्वनाम शब्दों से संबंध का भाव प्रकट होता है उसे संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। संज्ञा के स्थान पर आने वाले जिन दो सर्वनाम शब्दों से संबंध का भाव प्रकट होता है, वहाँ पर एक संबंध स्पष्ट होता है, वहाँ पे संबंधवाचक सर्वनाम होता है। इसको जैसे उदाहरण से समझते हैं कि लिखा हुआ है, तुमने जो कार मांगी थी, तुमने जो कार मांगी थी यह वही कार है। अब यहाँ पे जो है तुमने और यह जो ये जो दो सर्वनाम का प्रयोग हुआ है वह एक संबंध को दिखा रहा है, यहाँ पे एक संबंध को प्रकट कर रहा है। तो ये कैसा संबंध होगा, तो ये कैसा उदाहरण होगा, संबंधवाचक सर्वनाम का उदाहरण होगा। इसी तरह से तुम जो बोलोगे मैं वैसा ही करूँगा, तो अब यहाँ पे तुम का संबंध मैं से हो रहा है कि तुम जैसा बोलोगे मैं वैसा ही करूँगा, तो यहाँ भी एक संबंध प्रकट हो रहा है, तो ये संबंधवाचक सर्वनाम का उदाहरण होगा। जो पांचवा भेद है वो क्या है, निजवाचक सर्वनाम है। जो सर्वनाम तीनों पुरुषों, जो सर्वनाम तीनों पुरुषों, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष में अपना होने की अवस्था या भाव या अपनापन या निजता का भाव प्रकट करते हैं, वो निजवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे जब उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष या अन्य पुरुष का प्रयोग वाक्य में इस भाव से किया जाए कि यहाँ पर अपनापन या निजता का भाव प्रकट हो, तो वहाँ पे निजवाचक सर्वनाम होता है। जैसे उदाहरण से इसको आ, समझते हैं, जैसे उदाहरण से देखते हैं, आप अपना काम खुद कर लेना। अब यहाँ पे जो आप शब्द है ये मध्यम पुरुष का उदाहरण है, और यहाँ पे जो आप है ये क्या है कि एक निजता का भाव दिखा रहा है कि ये काम जो है इसे, ये आपका काम है और इसे आपको ही करना है। तो इसलिए यहाँ पे ये कैसा जो है उदाहरण होगा, निजवाचक सर्वनाम का उदाहरण होगा। मैं अकेला ही कार साफ कर लूँगा, तो जो मैं शब्द है ये बता रहा है कि जो कार साफ करने का काम है ये मेरा काम है और मैं इसको काम को करूँगा। तो यहाँ पर एक अपनापन का भाव है या एक निजता का भाव है, तो यहाँ यह भी उदाहरण किसका है, निजवाचक सर्वनाम है। वह स्वयं स्कूटी से स्कूल चली जाएगी, तो वह जो है के बाद जो स्वयं शब्द आया ये वह को निजता का भाव करा रहा है, किससे, स्कूल, स्कूटी से स्कूल जाने के लिए। तो ये जो है निजवाचक सर्वनाम का उदाहरण कहलाएगा। जब यहाँ पे वाक्य के अंदर जो है जो पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष और अन्य पुरुष जो तीनों होता है, जब ये अपनापन या निजता का भाव प्रकट करते हैं तो वहाँ पे निजवाचक सर्वनाम होता है।
सर्वनाम का अंतिम भेद देखेंगे, प्रश्नवाचक सर्वनाम। जिन सर्वनाम शब्दों से प्रश्न का बोध हो उन्हें प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। वाक्य में कौन, क्या, किसकी आदि प्रश्नवाचक शब्द का प्रयोग होता है, तो ये सभी प्रश्नवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जिस वाक्य में प्रश्नवाचक सर्वनाम प्रयुक्त होते हैं वह वाक्य प्रश्न बन जाता है। उदाहरण से देखते हैं यहाँ पे कि आ, लिखा है कि भारत का प्रधानमंत्री कौन है। अब भारत के प्रधानमंत्री कौन है, अब यहाँ पे जो कौन शब्द है ये प्रश्न पूछने का काम हो रहा है। यहाँ पे यह पुस्तक किसकी है, अब जो किसकी शब्द है ये भी प्रश्न पूछने का काम है। राम के पिता का क्या नाम है, तो जो क्या शब्द है ये भी प्रश्न पूछने का काम है। तो जहाँ पे प्रश्न सूचक शब्द मिल जाते हैं यहाँ पे वाक्य प्रश्न वाला वाक्य बन जाता है, प्रश्न करने वाला वाक्य बन जाता है। और प्रश्न सूचक शब्द जो होते हैं ये प्रश्नवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। तो इस तरीके से आपने सर्वनाम के सभी भेद और इसके उदाहरण को आपने देखा, समझा। चैनल को यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अगले क्लास में आपसे मिलेंगे। जय हिंद, शुक्रिया।